पेड ने पेड रोला पूरा घणारी गलोज मेरे बॉबी में हमको किया मेरी धुलाई कर दी और जीच के हमको बाहर निकालने लगा पहरा मेरी सुरक्षा ची और दूसरा कोई भी सुरक्षा मेरे तोच में नहीं कर पाई बीते दिनों भागनपूर इंटर सिटी एक्सप्रेस में एक घटना घट गई दरसल एक बुजुर्ग टीटी को जियारपी के कुछ लोगों ने मिल करके जियारपी धाना के कुछ सिपाईयों ने मिल करके उनकी जमकर पिटाई कर दी ओन डूटी जिसके बाद से ट्रेन में का मुजुर्ग टीटी जो है वो रोते बिखल बिलगते नजर आये थे और उन्होंने अपना दुखड़ा व्यक्त किया है पहले वो दुखड़ा सुनिए उसके बाद आगे की बादशीत हम करने माने हैं वो लोग चाहा गया हुटा पेड में पेड में लाग वो दुखड़ा का मुझे आ रहे हैं उन्हों को वहें से सुचना मिला ना दुखड़ा के नाम पर दड़ा लिश्टार लगा हुआ है पूरा गारी गलोज मेरे बावी में हमको किया मैं उस बात को इगनोर करके मैं आगे काम करते हुए CE1 में गया और CE1 में जाकर के पांच गो इंस्पेक्टर उस स्टेशन का उटर करके मेरी धुलाई कर दी और घीच के हमको बाहर निकालने लगा मैं रोने लगा महिलाओं के बीच में मैं पहर हाथ पकड़ा तब जो है वो महिला मेरी सुरक्षा की और दूसरा कोई भी सुरक्षा मेरे कोच में नहीं कर पाया तो क्या हमी लोग थे यहां पर ठीकट चेक करने के लिए गया उनका सीट नहीं था वो बैठे हुए थे हम उनको बोले कि सीट वाला आएगा आप यह सीट उट जाएगे इतना सा ही बात बोले उसके बार आगे जैसे बढ़े हमको गाली गलोच किया पसंजर के सामने पसंज का खियाल दखते हुए मैं आगे कोच में गया और जैसे मैं 16-17 सीट पर मैं चेक ही कर रहा था कि उसी समय हमारी बहुत बुरे टेका से पिटाई हो गई जिसका आख मूँ पेट में अन्दूनी मार मारा गया आपको बता दे कि भागलपूर इंटर सीटी एक्सप्रेस में ऑन डूटी भुजर्ग टीटी को जियारपी के एक SI ने बुरी तरीके से पीटा है टीटी का नाम दिनेश कुमार सिंग है जो बाड थाने में जियारपी SI सुनिल कुमार के खिलाब मामला दर्ज कराए है दिनेश कुमार सिंग ने बताया कि उनकी डूटी भागलपूर इंटर सीटी एक्सप्रेस 13402 डाउन में ऑन डूटी C1 कोच में AC चेरकार तता CE1 कोच में अपना कारे करते हुए दानापूर से भागलपूर जा रहे थे उसी दोरा सीट के बादे में सुनिल कुमार ने पूछा कि यह आपका सीट है यदि आपका सीट नहीं है तो यह जिन लोगों का सीट है उनको आने पर आप दूसरे भोगे में चले जाएगा इतना सुनते ही SI सुनिल कुमार जो बख्तियार पुरका है और उनके साथ हैं उन् कारण सब्ज नहीं आया कई लोग असमंजर्स की स्थिति में थे कि ट्रेन इतनी देर क्यों रुक हुई है मामले को लेकर के साई सुनिल कुमार के खिलाब उचित करवाई करते हुए इस आटी देनेश कुमार सिंग ने बाड में थाने में लिखे दर्ज कराई है तो भागलपूर इंटर सिटी एक्सप्रेस में कल घटना जो घटी है कही न कहीं काफी दुकद है और जिस तरीके से उनकी पिटाई की गई है और डूटी में इस पे कारवाई होनी जरूर हुआ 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 है